नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश आपका फिर से स्वागत करता हूँ सुर संगम में और दोस्तों तेरे संग प्यार में नहीं तोड़ना दोस्तों इसका जो ओरिजनल इसकेल है गाने का वो बजा है मद्दे सर्थक की चौथी काली यानि जी शार्प मेजर से ये सागापा हुआ यहां से ये गाना ओरिजनली बजा है अब इसमें सुरों को याद रखने के लिए एक चोटा सा फंडा आप अपने दिमाग में रखें कि इसमें मा का यूज नहीं होता है क्या है पहली बात कि मा का हम कहीं भी यूज नहीं करेंगे दूसरी बात गा है वो दोनों का यूज होगा यानि गा शुद्ध का भी यूज होगा और गा कोमल का भी और दोनों का एक साथ में जो यूज है बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्ट क्रियेट करता है तो क्या बात हुई पहली बात कि इसमें मा का यूज नहीं होगा दूसरी बात रही कि दौनों गा का यूज होगा और तीसरी बात ये है कि इसमें नी है वो कोमल लगता है बाकी सुर है वो शुद्ध कुल मिला करके क्या समझ में आया मा का यूज नहीं है दोनों गा का यूज है और नी कोमल है अब आपका scale जो भी हो वहाँ से आप इस प्रकार से सुरों का चैयन कर सकते हैं चलिए मैं इसका जो original scale है यहाँ से एक बार आपको सुर दिखाता हूँ तो सा ये रहा एक छोड़ करके रे अब दोनों गा का यूज होगा तो गाशुद और गा कोमल मा का यूज है नहीं तो पा फिर उसके बाद में धाशुद और नी है वो कोमल है नी शुद्ध तो ये रहा नी कोमल नी धापा गागा दोनों गा नी धापा गागा रेशा ये सुर है अगर मैं मंदर सब्तक में आऊं तो मंदर सब्तक में भी तीन सुरों का यूज है नी कोमल का यूज है ये नी हो गया नी कोमल उसके बाद में ये धाशुद्ध और ये पा तो इसका ओरिजनल स्केल से मैंने सुर ढूंड लिये अब हम इसको प्लेग कर सकते हैं यहां तक मेरा जो वॉइस है यहां तक जा रहा यहां तक अपना काम बन जाता है नी धापागा डौनो गा रेसा मंदर सब्थक में नी कोमल धापा यहां तक मेरा आवाज नहीं जा रहा है आज के दिन मैं एक दिन छोड़ करके इसका वीडियो आपको ओरिजनल से बजा करके दे दूंगा आप चिंता ना करें लेकिन अब मैं इसको क्या करूंगा कि यहां पर मेरी आवाज नहीं जा रही है तो मैं एक सूर पीछे आ रहा हूं एफ शार्प यानि मद्द सब्थक की तीसरी काली यहां से मैं वही कंसेप्ट रखूंगा अपने दिमाग में कि मां का य पुझ नहीं करना है तो फिर आएगा हमारा पा और फिर धा एक छोड़ करके और फिर नी कोमल सारे का दोनों गा सारे गापा गाली दापा गागा गारे सा मंदर सब्थक मैं आऊं तो मैंने तीन सुर बताए थे यह सा है यहां से नी कोमल यह रहेगा नी कोमल और धा पाधा सार तो आप किसी भी स्केल से आपको लगता है कि शी शार्प से डूनना है तो सारे दोनों गा मा को छोड़ना है पाधा नी कोमल बस अपना काम हो जाएगा मंदर सब्थक मैं हो तो नी कोमल धापा यह हमारे सुर हो जाएंगे आप जो चाहें सुरों का आपको आइडिया हो जाना चाहिए और उसके बाद में आप इसको आसानी से प्ले कर सकते हैं चलिए दोस्तों मैं आपको यह कमिटमेंट कर रहा हूं कि औरिजनल से मैं इसको बजा करके एक दिन छोड़ के देने वाला हूं क्योंकि आज गला उतन क्लियर नहीं है अभी मैं इसको आपको प्ले कर रहा हूं मजदे सक्तक की तीसरी काले तो इसमें एक फ्रेज है वो बार-बार रिपीट होता है और बहुत ही प्यारा हूं तो ये जो फ्रेज है बार-बार रिपीट होता है कहां-कहां रिपीट होता है मैं आपको बता दूँगा इसमें एकजेक्ट सुरों का पैटन क्या है बहुत आसान है जैसा कि गाह, कोमल और गाह शुद्द का एक साथ यूज बहुत ही प्यारा है देखे इसमें क्या हुआ ह ठीक है ये फ्रेज बार-बार रिपीट होगा और उसके बाद में हमारा शुरू होता है सौंग इसी प्रकार का लगबग मिलता जुलता अंदाज है ठीक है उसी प्रकार का अंदाज है तेरे संग प्यार में नहीं तोड़े ना और उसके बाद में फिर अगले लाइन चाहे तेरे पीछे पड़े सासा सारे साधा सासा चाहे तेरे पीछे पड़े जगे छोड़े ना चोड़ना जो सेकंड लाइन है इसके जो लास्ट में ना के बाद में वही फ्रेज जो मैंने पहला बताया था वो रिपेट होता है तो देखें चाहे तेरे पीछे सासा सारे साधा पड़े जग सागापा सागापा जग जग छोड़े ना चोड़े ना गापानी दापा गागागा पागारी साग इस प्रगार का अंदाज चलता है हमारा अस्थाई का पूरे पैटन को एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ आपके समझ में आ जाएगा तेरे संग प्यार में नहीं तोड़े ना चाहे तेरे पीछे पड़े चाहे तेरे पीछे जग पड़े छोड़े ना सागा पा लिया सागा पा गानी ना पा गा चाहे तेरे पीछे पड़े जग छोड़े ना यह हमारा अस्ताई कंप्लेट होता है अंत्रा की मैं बात करता हूं यह एक लाइन हो रहा है और इसी लाइन को मतलब कि एक लाइन का आदा पार्ट है सेम टू सेम अगला पैटर्न भी सेम रहेगा थोड़ा सा वेरियेशन देंगे और आप देखेंगे यहां पर सा के पहले धाका यूज है नीका यूज अभी नहीं किया है मंदर सब्तक में ठीक है तो नीका यूज अगली लाइन में होना है हलका सा जैसा कि मैंने ये सागापा लिया हुआ है तो शुरुआत होती है पासे और आप इसमें देखेंगे तीन तीन सुरों के कुछ पैटर्न के जैसे मैं आपको बताऊंगा याद रखने के लिए थोड़ा सा आसान रहेगा तो देखिए बिलकुल आसानी से मैं आपको अंतरा सम लगा ये पहला अंदाज है और यही अंदाज अगेंहeं होता है अगली दो लाइनों में लेकिन से थोडा सा वारी आपको पैटन जैसा कुछ लगेगा मांग मेरी में पगापगापगासा मांग मेरी में शबनमने साधा साधाधा मोती भरे धाशारे साधापा धाशारे साधापा थोड़ा जल्दी होना है यह ना को मांग मेरी में शबनमने मोती भरे फिर और नजारोंने वाधासा साधी सुद्ध और नजारोंने मेहंदी गापगा तीन सुर्व मेहंदी रचाई गापगापगासा गापगासा तो यह पहरी लाइन है और खतम हुई इसकी शुरुआप खतम हुई गासे अगली जो लाइन है थोड़ा वेरियेशन देके नीका यूज करेंगे इधर भी नीका यूज करेंगे तो वो चीज की शुरुआत हो रही है गासे ओ नाचे भी नहीं पाय लियां छै छै नगने लगी देखे इसमें क्या हुआ है नाचे भी नहीं गापा ली दापा नाचे भी नहीं पाय लियां गापा गापा गासा पाय लियां छनकने लगी ये हमारा पादा बादा सा में ली भी जो हमारा धा साथ बचानानी तो अवड़ियां को वैडियां देखे आपको वेलीशन समझ में आएगा पहरी लाइन एक बढ़ बजाएंगे तो आपको समझ में और साका दुबारा यूज किया है लेकिन यहां पर साथ ही जग है नेका यूज कर दो है ठीक है तो आपको समझ में आ जाएगा आप बिल्कुल स्लोली देखिए दौनों लाइनों को मांग मेरी में शबनम ने मोती भरे और मजारों ने मेहनी रह चाहिए नाचे वी नहीं पाया लियां शंचमकने लगी वी नहीं हावा वही पैटन आ जाएगा जो हम पहले कर चुके हैं तीन तीन सो लोगा तीन एर तीन एर बिन हावा के ही चोनेरी लहराई और फिर चोनेरी लहराई दुबारा दिप्रिट होता है चोनेरी लहराई और फिर वही पैटन ओ आज दिल से दिल हो आज दिल से दिल आज दिल से है दिल पूजोड़ना आहा दो यह आपकरी चुके हैं अस्ताई वाले पार्ट में तो पस वही चेज़ रिपीट हो जाएगा तो आप दोस्तों इसको तयार करें भसते रहें मुश्कुलाते रहें कैसा लगा मेरा ये प्रयाज कमेंट करके अबश्य बता दें धन्यावश्र अक् झाल झाल